प्रदार मंत्री विसकर्मा योशना के ताहद मिलने और फ्री सिलाई मसीन के लिए एक घर से कितनी महलाओं को मिलेगी मसीन या एक घर से कितनी महलाओं फ्री सिलाई मसीन के लिए आवेदन कर सकती हैं इसी के बारे में आज की इस वीडियो में बात करेंगे छोटी सी ही वीडियो है इसलिए वीडियो पूरा देखिएगा चैनल पर जो लोग पहली बारा है तो सब्सक्राइब कर लें लाइक और शियर करना ना बूले और जेन लोगों को बिल्कूल भी फ्रीश रहे मसीन की जान करें नहीं है तो वो लोग वीडियो पूरा देखेंगे देख लीजिएगा और प्लेइलिस्ट भी आपको मिल जाएगा इंडी स्क्राइब मतलब होता है कि वीडियो जब खतम होने लगती है लाश्ट में जो स्क्राइब पर आपको चार थमनेल पर दिखेगा वही होता है लेकिन का वीडियो ठीक है उससे पर क्लिक करके डारेक्ट आब वीडियो देख सकते हैं तो बात कर लेते हैं फ्रीश लंहीं मुसीन के बारे में कि एक घर से कितने लोग आवधन कर सकते हैं देखेगे हैं कई सारे औप्संस होते हैं और मतलब होता है जैसे एक में टीन को मिल जाएगा तीन की तीनों को मिल जाएगा अब यहां पर दूसरी चीज यह आती है सामने हमारे की माल लेते हैं कि एक परिवार में जैसे बहु वाला मैटर नहीं है एक लड़की है या एक महिला है तो वो क्या विदन कर सकती है है तो जी हाँ बिल्कुल ज्यानि की अगर जिसे कि एक ही मैं हैं सब परिवार्य एक महीं है दो लोगा आवेदन चालते है ठीक है या एक चाची या एक मा इस तरीके से आवएदन कर सकते हैं दो-दो महिलां नहीं एक बेटी हो कुछ इस तरीके से दो लोग आवेधन कर सकते हैं लाव ले सकते हैं फ्री शिलाई मुसीन का प्रदान वंतर विसकर्मा योशना गेत ताहत अब आवेधन कैसे करेंगी फॉर्म कहां जामा करेंगी इसकी अल्रीड वीडियो मैंने बनाई हुए फिर भी ना समझ मैं तो कमेंट करिएगा अलग से वीडियो हम लेकर के आएंगे बाकी इस वीडियो को से अरका चला को सब्सक्राइब कर लें मिलता है अगली वीडियो में फिक्षिने जनकर के साथ थैंक्यू